नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Bihar में जल्द ही सात हजार दो सौ उन्यासी दिव्यांग बच्चों के लिए विशेष शिक्षकों की भर्ती होनी है। शिक्षा विभाग ने इन पदों के लिए तैयारी पूरी कर ली है और जल्द ही आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी। बीपीएससी इस भर्ती परीक्षा का आयोजन करेगा और चयनित शिक्षकों को प्राथमिक और माध्यमिक स्कूलों में नियुक्त किया जाएगा। दिव्यांग बच्चों को बेहतर शिक्षा प्रदान करने के लिए Bihar सरकार ने यह महत्वपूर्ण कदम उठाया है। सात हजार दो सौ उन्यासी विशेष शिक्षकों की बहाली Bihar में शिक्षा विभाग के अनुसार राज्य में लगभग सात हजार दो सौ उन्यासी विशेष शिक्षकों की कमी है। इस कमी को पूरा करने के लिए पाँच हजार पाँच सौ चौंतीस पद प्राथमिक स्कूलों कक्षा एक से पाँच और सत्रह सौ पैंतालीस पद माध्यमिक स्कूलों कक्षा छः से आठ के लिए निर्धारित किए गए हैं। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी पास होना अनिवार्य होगा। अब नौ तरह के दिव्यांग बच्चों के लिए अलग से शिक्षक रखे जाएंगे। Bihar शिक्षा विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को पहले ही आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करनी होगी। विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि कुल नौ तरह के दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने के लिए विशेष शिक्षकों की नियुक्ति की जा रही है। इनमें दृष्टि बाधित, श्रवण बाधित, चलन शक्ति में कमी, बौद्धिक अक्षमता और अन्य दिव्यांगता वाले बच्चे शामिल हैं। स्पेशल टीचर की भारी कमी है Bihar में। अधिकारी ने बताया है कि जो बच्चे देख नहीं पाते हैं अथवा दृष्टि कम है, इसके लिए अलग-अलग विशेषज्ञ शिक्षक होंगे। इसी तरह अन्य विशेष जरूरत वाले बच्चों को भी विशेष शिक्षक पढ़ाएंगे। फिलहाल ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए स्कूलों में विशेष व्यवस्था नहीं है। जिला स्तर पर कुछ सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन वो नाकाफी हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।